अंकिता लोखंडे और विक्की जैन के बीच पे हुआ जग्रा अंकिता हुई विक्की से नारास वर्ल सल्मान खान के कॉंट्रोवर्शिल रियाले के शोद बिक बॉस सीजन सवंचीन के आज के एपिसोड में हमें देखने को मिला अंकिता विक्की से शुकायत कर रही होती है कि विक्की जिस तरीके से लड़कियों को पपाया खिलाते हैं यह चीज उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आती विक्की ये भी कहते हुआ नजर आते हैं कि अब वो इस चीज का ध्यान रखेंगे अंकिता कहती है कि वो कभी किसी लड़के को खुझ भी नहीं खिलाती है तो विक्की को भी यह सारी चीजों का ध्यान देना चाहिए जो बॉंडरी वो अपने रिलेशन्शिप के लिए तैय करके आये थे घर से बाहर विक्की को उन्हें क्रॉस नहीं करना चाहिए एट लीस्त उनकी relation की इतनी तो इज़त उन्हें रखी लेनी चाहिए यहाँ पर अंकिता ये भी कहती हुई नजर आती है कि वो काफी ज्यादा यहाँ पर आने के बाद emotional breakdown का सामना कर रही है अंकिता काफी ज्यादा emotional होती है और कहती है कि विक्की जो है विक्की से शिकायत कर रही होती है कि विक्की जो है वह एक practical इंसान है लेकिन अंकिता ऐसी बिल्कुल भी नहीं है उनकी अगर किसी से लडाई होती है तो वो इस बारे में 100 बार सोच रही होती है लेकिन विक्की जो है वो बहुत ही ज्यादा नॉर्मल होते है अगर घर में किसी और कर कुछ भी मैटर हो या किसी और को इमोशनल ब्रेकडाउन हो तो विक्की उनके पास होते है लेकिन अंकिता जब भी इमोशनल होती है विक्की उनके पास नहीं होते है अंकिता यहाँ बार बार विक्की से एमोशनल सपोर्ट की मुआत कर रही होती है जो ने विक्की के साइट से नहीं मिल रहा है विक्की से अंकिता जोने लगतार शिकायत भी कर रही होती है लेकिन विक्की भी यहाँ पर अंकिता पर गुस्सा करते हुए नजर आते और कहते हैं कि मुझे बता दे कि आखिरकार मुझे करना क्या है हमेरा इक बीच का ये जो मैटर है ये कभी भी सौग नहीं हो सकता और हमने कब प्याइट के आराम से बात की हो ये हमें खुद भी याद नहीं है बला आपका अंकिता लोखंटे और विकी जायन के बीच में हुए इस छगड़े पर क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें